नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dinesh kumar। एक बार फिर मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं Haematoxylin और इओसिन स्टेनिंग के बारे में। तो Haematoxylin और Eosin stain, शॉर्ट में इसको H and E stain बोलते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेन है ये। Histopathology का जो लैब होता है उसमें कॉमनली इस्तेमाल किए जाने वाला ये स्टेनिंग होता है। इसका मैं प्रैक्टिकल पार्ट ऑलरेडी बना चुका हूँ, कैसे करते हैं। आज हम समझेंगे इसके अंदर की बहुत सारी गहरी बातें जो एग्जाम में पूछे जाते हैं और आपके वाइवा में या कॉम्पिटिशन एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, इसलिए ये स्टेनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप इसको ज़रूर याद करें, पूरा कंप्लीट पढ़ें और मैं आपको नोट्स भी आगे प्रोवाइड करूंगा। लेकिन आप इसमें कुछ चीज़ें हैं जो समझने के लायक, वो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले चीज़ जो Haematoxylin और इओसिन स्टेनिंग है, अभी तक हमने जो है क्लासेस Histopathology का जो ले रहे थे उसमें हम पहुंच चुके थे माइक्रोटोमी में, कटिंग सेक्शन हो गया था, स्टेनिंग हमारा तैयार हो गया था और स्टेनिंग के लिए हमारा स्लाइड तैयार हो चुका था। और स्टेनिंग कैसे बनाते हैं वो भी हम इसमें सीखेंगे। स्टेनिंग जो प्रिपेयर किया जाता है Haematoxylin का, इओसिन का जो रिएजेंट होता है, ये पाउडर फॉर्म में आते हैं दोनों हमारे पास। और दूसरा चीज़, ये Haematoxylin जो होता है और इओसिन होता है, इनको बनाते कैसे हैं उसका प्रैक्टिकल पार्ट भी video मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ। प्लेलिस्ट आप देखेंगे Histopathology वाला, तो उसमें आपको सारी वीडियोस प्रैक्टिकली मिल जाएंगे Histopathology के कंप्लीट। और ये हमारा थ्योरिकल पार्ट है पूरा कंप्लीट, तो ये जरूर video पूरा देखना ताकि आपको क्लियर समझ में आ सके। अब हम चलते हैं Haematoxylin और इओसिन में। तो Haematoxylin के बारे में पहले अगर हम बात करें तो ये Haematoxylin जो है पाउडर फॉर्म में आपको मिलता है, थोड़ा महंगा आता है। ये नेचुरल डाई इसको बोलते हैं क्योंकि ये प्रकृति के द्वारा जो है पेड़ के द्वारा प्राप्त किया जाता है। हार्डवुड या लॉगवुड जो ट्री होता है उसके द्वारा जो है ये प्राप्त किया जाता है और पाउडर फॉर्म में आता है। पाउडर फॉर्म में आता है, उसको आपको प्रिपेयर करना है अपने लैब में। कैसे तैयार करते हैं वो भी मैं आ, आगे आपको बताऊंगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है Haematoxylin. उसके बाद इओसिन, ये सिंथेटिक डाई है, मतलब इसको लेबोरेटरीज में बनाया जाता है। और ये इओसिन जो होता है इसके बारे में भी हम डिटेल में बात करेंगे कि किस तरीके से इसको भी लेबोरेटरीज के अंदर बनाया जाता है। अब हम मुद्दे की बात करते हैं, Haematoxylin और इओसिन जो स्टेन है, ये स्टेनिंग किस तरीके से आपके टिश्यू को स्टेन करेगा। टिश्यू किससे मिलकर बना होता है, जैसे कि आपको पता है सेल से मिलकर के आपका टिश्यू बनता है, ठीक है। तो एक सेल जो होता है, सेल से बहुत सारे सेल मिलकर के एक टिश्यू बनाते हैं। अब टिश्यू भी अलग-अलग प्रकार के होते हैं, epithelial tissue, connective tissue, muscular tissue, nervous tissue, तो अलग-अलग टाइप के टिश्यूज होते हैं। तो Haematoxylin और Eosin stain इसलिए इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि अलग-अलग टाइप के टिश्यूज को ये बहुत ही अच्छे तरीके से स्टेन कर देता है और आपको डिफ्रेंशिएट करने में कोई भी दिक्कत नहीं आती है, बहुत अच्छे तरीके से कलर उनको दे देता है। जब आप माइक्रोस्कोपी करते हैं तो आपको आइडेंटिफाई करने में आसानी होता है कि ये कौन से प्रकार का टिश्यू है, आपको दिखाई दे रहा है। कंप्लीट जो है अच्छे तरीके से स्टेन करके आपको ये देता है, इसलिए इसको ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है। अब ये जो सेल है, अब हम सेल की बात करेंगे इनके स्टेनिंग के ऊपर कि ये स्टेन किस तरीके से करते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप समझना इसको, गहराई है इसमें, तब तभी आपको समझ में आएगा। अब जैसे कि सेल है, सेल में आप हम इंपॉर्टेंट दो पार्ट की बात करेंगे। एक होता है आपका न्यूक्लियस ठीक है, और दूसरा होता है आपका साइटोप्लाज्म। और भी बहुत सारी चीज़ें होते हैं सेल में, आप लोगों ने पढ़ा होगा, लेकिन न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म दो चीज़ें हम देख रहे हैं। वो इसलिए देख रहे हैं क्योंकि इसका जो है बेस इसी पर डिपेंड करता है कि ये कौन-कौन सी चीज़ों को स्टेन करेंगे। अब हम इसमें बात करेंगे जो ये न्यूक्लियस होता है, आपको समझने के तौर पर न्यूक्लियस के अंदर आपको आरएनए या डीएनए मिलता है, ठीक है। इसका फुल फॉर्म अगर आप पढ़ेंगे तो राइबोन्यूक्लिक एसिड होता है। तो एसिड शब्द आया, इसका मतलब न्यूक्लियस के अंदर एसिड है, मतलब इसका नेचर एसिडिक है। इतना तो आपको समझ में आ गया। तो न्यूक्लियस आपका कौन से नेचर का हो गया, एसिडिक नेचर का। ये जो न्यूक्लियस हो गया आपका ये एसिडिक, ठीक है। तो जस्ट अपोजिट आपका साइटोप्लाज्म हो जाएगा बेसिक। यहीं पर आपको क्लियर हो गया, कोई डाउट नहीं होना चाहिए इसमें। ये एसिडिक हो गया, ये बेसिक हो गया। अब हम अगर ये रिएजेंट की बात करें स्टेनिंग, ये रिएजेंट हमेशा अपने अपोजिट डायरेक्शन वाला या अपोजिट चार्ज वाला जो चीज होगा उसी को ये स्टेन प्रोवाइड करेगा। अदरवाइज ये अपने सेम जो इसका अगर नेचर है ये बेसिक है तो ये बेसिक को स्टेन नहीं करेगा, ये एसिडिक वाले को स्टेन करेगा। तो ये Haematoxylin जो हमारा होता है ये आपका Haematoxylin होगा बेसिक डाई, ठीक है, ये हो जाएगा आपका बेसिक डाई। और ये इओसिन जो हो जाएगा आपका एसिडिक डाई, ठीक है, डाई का मतलब कलर होता है, तो ये एसिडिक डाई हो जाएगा। एसिडिक डाई है इसलिए बेसिक नेचर वाला साइटोप्लाज्म को ये स्टेन कर रहा है, और ये बेसिक डाई है इसलिए न्यूक्लियस जो होता है एसिडिक नेचर का होता है, उसको ये स्टेन प्रोवाइड करता है। अब इंपॉर्टेंट चीज इसमें हम ये समझेंगे, इनके लिए जो टर्म इस्तेमाल करते हैं न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म के लिए आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो मैं आपको समझा देता हूं। ये न्यूक्लियस जो हो जाएगा क्योंकि बेसिक डाई के द्वारा स्टेन हो रहा है इसलिए इसको बेसोफिलिक सेल बोलेंगे, ठीक है। और ये आपका साइटोप्लाज्म जो होगा एसिडिक डाई के द्वारा स्टेन हो रहा है इसलिए ये आपका हो जाएगा एसिडोफिलिक, ठीक है। तो ये टर्म इनके लिए इस्तेमाल किया जाता है और ये चीज़ें पूछा जाता है, इसलिए आप इनको याद कर लें। मैंने इतनी सारी चीज़ें आपको बता दी, अगर आपको अभी भी कंफ्यूजन है दोबारा से आप video देख सकते हैं। अब इंपॉर्टेंट चीज़ आप मैं इसमें आपको ये बता दूं, ये तो प्राइमरी स्टेन होता है आपका, ठीक है, और ये काउंटर स्टेन होता है। तो प्राइमरी स्टेन जो Haematoxylin है, एक्चुअली ये बेसिक डाई है, लेकिन स्ट्रिक्टली बेसिक डाई नहीं है। अगर Haematoxylin को स्टेन Haematoxylin के द्वारा स्टेन किया जाना है टिश्यू को, तो ये जो Haematoxylin है स्टेन करेगा अगर ये किसी भी टिश्यू को, तो अपने आप इंडिपेंडेंट ये स्टेन स्ट्रांगली नहीं कर पाता है, इसलिए इसके लिए आपको मॉर्डेंट की ज़रूरत पड़ती है। तो मॉर्डेंट केवल मैं आपको इतना बता दूं, मॉर्डेंट की ज़रूरत इसलिए पड़ रहा है, मॉर्डेंट का काम क्या होता है, जो आपका ये Haematoxylin है या स्टेनिंग रिएजेंट है, किसी भी स्टेनिंग में अगर मॉर्डेंट की रिक्वायरमेंट हो रही है, इसका मतलब मॉर्डेंट जो है, जो आपका स्टेनिंग रिएजेंट है और जिस चीज़ को स्टेन आप कर रहे हो वो दोनों चीज़ों को जोड़ने का काम करता है। ठीक है, ये मॉर्डेंट का काम होता है। कोई भी मॉर्डेंट किसी भी स्टेनिंग में अगर इस्तेमाल किया जाता है तो मॉर्डेंट का काम ही होता है, एक ब्रिज की तरह काम करता है या लिंक करने का काम करता है। तो इसमें Haematoxylin को टिश्यू को अगर स्टेन करना है तो इसमें मॉर्डेंट की रिक्वायरमेंट होती है, जिसके द्वारा जो है ये स्टेन प्रोवाइड करता है। तो ये सिंपल सा एक इसमें चीज़ें थी जो मैंने आपको बता दिया, और आगे पूरा क्लास मैं आपको दे रहा हूँ, उसमें आपको डिटेल में आपको समझाऊंगा किस तरीके से स्टेनिंग का प्रोसीजर है। और प्रोसीजर मैं वही बता रहा हूँ जो प्रैक्टिकली अपने लेबोरेटरीज में होते हैं और किताब में अलग-अलग प्रोसीजर दिए होते हैं, और लेकिन जो काम प्रैक्टिकली लैब में किया जाता है वो अलग ही होता है। जो आप करेंगे तभी आपको प्रैक्टिकली डिटेल में समझ में आएगा। तो चलिए देखते हैं कंप्लीट उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं। और बुक्स आपको चाहिए तो रिक्वायरमेंट अगर है बुक्स की तो आप video के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ आपको लिंक मिल जाएंगे सारे, वहाँ से भी आप परचेस कर सकते हैं। तो चलिए आगे जो है हम क्लास देखते हैं।
अब हम यहाँ पर जो है haematoxylin and eosin stain detail में आपको बता देते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बोर्ड में समझा दिया है सारी चीज़ें, इंट्रोडक्शन में शॉर्ट में आपको बता देता हूँ, इसमें कुछ नहीं है, बिल्कुल सिंपल है। Haematoxylin और Eosin Stain जो है बेसिकली आपके Histopathology के लैब में ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाने वाला एक स्टेन है। ये इसलिए है वाइड, इसलिए इसका इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि जितने भी प्रकार के टिश्यूज़ होते हैं या ऊतक होते हैं जिसको हिंदी में बोलते हैं, अलग-अलग टाइप के, जैसे आपने पढ़ा होगा epithelial tissue, connective tissue, nervous tissue, ये सब जो है अलग-अलग टाइप के जो मस्कुलर टिश्यू होते हैं, सभी टाइप्स के टिश्यू को ये आसानी से स्टेन प्रोवाइड करता है या कलर प्रोवाइड करता है Haematoxylin और इओसिन। इसलिए इसको अधिकतर आपके Haematoxylin और Eosin Stain जो है आपके लैब में इस्तेमाल किया जाता है। अब इसमें Haematoxylin जो होता है, जो स्टेन होता है, ये आपके न्यूक्लियस को ब्लू कलर प्रोवाइड करता है, जैसे कि मैं आपको बता दिया था। और उसके अलावा इओसिन जो होता है आपका, ये आपके साइटोप्लाज्म को पिंक कलर, ऑरेंज कलर या रेड कलर प्रोवाइड करता है। तो ये सब बेसिक इंट्रोडक्शन है इसमें। और इसके अलावा हम आगे देख लेते हैं इसमें प्रिंसिपल की अगर हम बात करें तो प्रिंसिपल बहुत सिंपल है। जो Haematoxylin होता है, जैसे मैंने पहले बता दिया था, ये स्ट्रिक्टली जो है आपका बेसिक डाई नहीं होता, इसको आपको मॉर्डेंट की आवश्यकता होती है। और जब Haematoxylin और Eosin Stain में अधिकतर देखा जाता है कि ऑक्सीडाइज जो Haematoxylin होता है इसके द्वारा मॉर्डेंट का इस्तेमाल जब हम करते हैं तो बहुत सारे ऐसे एल्यूमिनियम जैसे तत्व जो होते हैं, तो ये आपका जो स्ट्रक्चर का जो स्टेनिंग होगा वो कभी-कभी धुंधला रहता है। और इसके अलावा जब आपका काउंटर स्टेन किया जाता है इओसिन के द्वारा, तब काउंटर स्टेन जब किया जाता है, काउंटर स्टेन मतलब लास्ट में जब स्टेन करेंगे तो ये आपके जो अलग-अलग सेल्स होते हैं साइटोप्लाज्म में उसको जो है ये स्टेन या कलर प्रोवाइड कर देता है जो आपका इओसिन होता है काउंटर स्टेन के द्वारा। तो जब आप माइक्रोस्कोप में देखेंगे आपका स्ट्रक्चर जो है बहुत ही अच्छा और सुंदर दिखाई देता है, अलग-अलग डिफ्रेंशिएट आप कर सकते हैं सभी चीज़ों को। और हम डिटेल में प्रोसीजर में हम देखेंगे उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं। और मटेरियल की अगर हम बात करें तो ये सब मटेरियल आपको चाहिए होगा। वो इसलिए चाहिए होंगे इतने सारे मटेरियल क्योंकि आपको Haematoxylin बनाना पड़ेगा, क्योंकि पाउडर फॉर्म में आता है Haematoxylin जो होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया था वो पाउडर फॉर्म में आता है और महंगा भी होता है, नेचुरल डाई होता है, इसलिए आपको इसको लैब में इस्तेमाल करने से पहले बनाना पड़ेगा, बनाने के बाद आपको उसको इस्तेमाल करना है। तो कैसे बनाना है वो आगे हम देख लेंगे। इसमें स्टेन और रिएजेंट की अगर हम बात करें तो इसमें एस नहीं डला हुआ है, वो आप देख सकते हैं इसमें। तो स्टेन और रिएजेंट की अगर हम बात करें तो इसमें आपको ये सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। ये मैं अभी आपको बता नहीं रहा हूँ पढ़ करके, आप ये पढ़ सकते हैं, इसमें हम टाइम वेस्ट नहीं कर रहे हैं ज़्यादातर, ठीक है। तो ये सारे मटेरियल्स आपको चाहिए होंगे और ये मटेरियल्स आपके लेबोरेटरीज़ में अवेलेबल रहते हैं। ये सब मटेरियल आप रखिए अपने पास अगर आपको Haematoxylin बनाना है तो। और उसके अलावा स्टेनिंग रिएजेंट जो इतने सारे हैं, ये रिएजेंट आपको आपके लेबोरेटरीज़ में चाहिए होंगे। अब हम आगे देख लेते हैं preparation of stain and reagents. तो सबसे पहले हैरिस Haematoxylin आपको बनाना है, तो Haematoxylin पाउडर आपको चाहिए आठ ग्राम आपको तौल लेना है जो आपका वेट मशीन होता है। और इसके अलावा आपको मर्क्यूरिक ऑक्साइड चाहिए चार ग्राम, पोटेशियम एलम आपको चाहिए एक सौ साठ ग्राम, डिस्टिल वाटर चाहिए आपको सोलह सौ एम एल, उसके बाद एब्सोल्यूट अल्कोहल चाहिए आपको एटी एम एल, और स्टोरेज करने के लिए आपको एक बॉटल चाहिए, ग्लास बॉटल चाहिए, और इसको रूम टेम्परेचर में आपको स्टोर करके रखना है। तो इतने सारे मटेरियल्स आपको सबसे पहले नाप करके वज़न इनका और जितना ग्राम यहाँ पर दिया है एक्यूरेट आप वज़न करके आप अलग रख लीजिए पेपर में सेपरेट करके। जैसे कि मैं आपको प्रैक्टिकल video जिसमें बताया था Haematoxylin कैसे बनाना है वो आप देख सकते हैं, वहाँ पर मैंने प्रैक्टिकल करके आपको बताया हुआ है। तो प्रोसीजर की बात करेंगे, प्रिपेयर कैसे करना है, तो बहुत सिंपल है जो आपको यहाँ पर समझा के रखा है, यही सारी चीज़ों को फॉलो करना है। सबसे पहले आपको आठ ग्राम Haematoxylin पाउडर को अस्सी एम एल एब्सोल्यूट अल्कोहल में आपको डिज़ोल्व करना है और इसको आपको क्या करना है, जो साठ से साठ डिग्री सेंटीग्रेड पर आपको जो आपका वाटर बाथ होता है उसी में आप कर सकते हैं। इसको तीस मिनट तक आपको उसमें रखना है, इंक्यूबेटर में रख सकते हैं आप या उसमें रख सकते हैं। तो इससे क्या होगा, जो आपका एट ग्राम जो आपका Haematoxylin है वो प्रॉपर तरीके से आपके एब्सोल्यूट अल्कोहल में अच्छी तरीके से घुल जाएगा या डिजोल्व हो जाएगा। और उसके साथ साथ आप उसको ग्लास रॉड एक रहता है, ग्लास रॉड रखिए, उसकी सहायता से आप उसको मिक्स करते रहिए ताकि पाउडर जो है अच्छे तरीके से कम्प्लीटली उसके अंदर डिजोल्व हो जाए। अब ये आपका ये पहला काम हो गया। अब आपको क्या करना है, सोलह सौ एम एल डिस्टिल वाटर लेना है, ठीक है। एक लीटर बीकर में आप ले सकते हैं इसको। तो एक लीटर आ, आ, ये हाँ सॉरी, तो सोलह सौ एम एल आपको डिस्टिल वाटर लेना है और उसके बाद एक लीटर बीकर, और इसको आपको बॉयल करना है।
बॉयल करने के बाद क्या करना है, जब वाटर बॉयल होना स्टार्ट हो जाएगा तब आपको क्या करना है, उसमें 160 ग्राम पोटेशियम एलम को जो है उसमें ऐड करना है। और उसके बाद जब ये एलम जो है बॉयल होता है तो आपका कम्प्लीटली उसके अंदर डिजॉल्व हो जाता है। और साथ में जैसे कि आप उसको मिक्स कर रहे थे उसी तरीके से इसको भी आपको मिक्स करते रहना है जो आप आपके पास ग्लास रॉड है। उसके बाद आपको जो डिजॉल्व किया हुआ Haematoxylin है, ठीक है, तो उसको जो है आपको कॉनिकल फ्लास्क में ले लेना है और उसको आपको इसमें ऐड कर देना है। अब उसके बाद आपको क्या करना है, आफ्टर पाँच मिनट के बाद आपको चार ग्राम जो है मर्क्यूरिक पाउडर, ये बहुत थोड़ा सा होता है और कलरफुल रहता है, तो चार ग्राम आपको जो है मर्क्यूरिक पाउडर इसमें ऐड करके और उसके बाद उसको अच्छे से मिक्स करना है बीस मिनट तक और उसके बाद कवर कर देना है उसको एल्यूमिनियम फॉइल के साथ, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट डे जो, जो है आप उसको सॉल्यूशन को फ़िल्टर कीजिए, आप स्टोर करके रख दीजिए अच्छे से मिक्स करके, और नेक्स्ट डे जो है आप उसको फ़िल्टर करके और जो स्टेनिंग जो आपके पास ट्रे रहते हैं उसमें या जार में आप ले करके आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये सिंपल प्रोसीजर है, प्रैक्टिकली आप देखेंगे ज़्यादा समझ में आएगा, थ्योरिकल तो ऐसे समझ में आता नहीं है। जब आप प्रैक्टिकल करके जो मैं दिखाया है वो आप देखोगे तो ज़्यादा इसमें ईजिली आपको समझ में आ जाएगा और ये फॉलो भी आप कर सकते हैं। उसके बाद वन परसेंट एक्वस यूसिन आपको लेना है, बहुत सिंपल है, यूसिन एक ग्राम आपको नाप लेना है। उसके बाद डिस्टिल वाटर सौ एम एल और उसके बाद आपको क्या करना है, पाउडर को जो है डिजोल्व करना है तुरंत और स्टोर करके रख देना है ग्लास बॉटल में रूम टेम्परेचर में। और वन परसेंट अल्कोहलिक यूसिन भी आप बना सकते हैं और इसके लिए आपको वन परसेंट एक्वस यूसिन चाहिए सौ एम एल, उसके बाद सेवेंटी परसेंट अल्कोहल चाहिए सात सौ अस्सी एम एल और जीरो पॉइंट वन परसेंट जो है फ्लॉक्सिन चाहिए टेन एम एल और ग्लेशियल एसिडिक एसिड चाहिए चार एम एल। इनको मिक्स करना है अच्छे से प्रॉपर तरीके से सॉल्यूशन को और स्टोर कर देना है ग्लास बॉटल में रूम टेम्परेचर के अंदर। तो ये बन गया। उसके बाद वन परसेंट एसिड अल्कोहल भी आपको बनाना है, तो ये आप बना सकते हैं। उसके बाद कंसनट्रेट एच सी एल चाहिए आपको zero point one M L, seventy percent आपको एब्सोल्यूट अल्कोहल चाहिए हंड्रेड एम एल। सॉल्यूशन को स्टोर करके रखना है ग्लास बॉटल में रूम टेम्परेचर के अंदर। तो ये भी बहुत सिंपल है, ये भी आप बना सकते हैं। तो ये आपको प्रिपेयर करने के बाद आपको स्टेनिंग आपको करना है ऑटोमेटिक। अब तो स्टेनिंग की मशीन आ गई है, लेकिन उसमें थोड़ा बहुत दिक्कत हो जाता है, इसलिए आप जब अपने हाथों से जो है स्टेनिंग करेंगे तो उसमें आपको ज़्यादा समझ में आएगा और आपको कहाँ कमी हो रहा है, क्या हो रहा है, वो सारी चीज़ें आपको एक्यूरेट समझ में आएगा और अच्छे से स्टेनिंग भी होता है। तो आज आजकल ऑटोमेटिक स्टेनिंग की मशीनें भी आने लगी लेबोरेटरीज़ में, उसके द्वारा भी इस्तेमाल किया जाता है, टाइम वाइम सब सेट रहता है। तो सबसे पहले कटिंग हो गया, वार्म वार्मिंग टेबल में हमने रख दिया था स्लाइड और स्लाइड जो है हमारा तैयार हो चुका है स्टेन होने के लिए। दस मिनट हमने उसमें रखा था। अब जो है वैक्स पूरा रिमूव हो चुका है। अब अपने को क्या करना है, स्लाइड को उठाना है, रैक में रखना है और उसके बाद थ्री चेंज ऑफ जाइलिन में आपको पाँच पाँच मिनट रखना है। जाइलिन में सबसे पहले रखेंगे पाँच पाँच मिनट के अंदर, तो तीन जाइलिन के आपके पास जार रहेंगे, उसमें आपको लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, blot the slide and give two change of absolute alcohol for two minute. आप दो मिनट के लिए जो है आपको एब्सोल्यूट अल्कोहल में आपको इसको ले जाना है स्लाइड को, ठीक है। उसके बाद रनिंग टेप वाटर में आपको रख देना है उसको, और रनिंग टेप वाटर में रखने के बाद वॉश करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, स्टेन करना है उसको Haematoxylin के साथ पाँच से दस मिनट के अंदर। ये जो आ, मैंने आपको बताया है, आपका प्रोसेस आपके बुक के हिसाब से अलग होगा, हो सकता है, लेकिन ये मैं प्रैक्टिकली जो हम लोग लेबोरेटरीज़ में करते हैं उसके अनुसार मैं आपको डिटेल में बता रहा हूँ, ताकि आपको ये चीज़ें जो है प्रैक्टिकली समझ में आए। बाकी लिखावट जो बुक में होता है वो अलग चीज़ें होंगे, आपको अलग-अलग समझ में आएगा, तो आप उसमें कंफ्यूज मत होइएगा। और प्रैक्टिकली जो लेबोरेटरीज़ होते हैं वो अलग-अलग वे में स्टेनिंग करते हैं, उनका मेथड अलग हो सकता है, टाइमिंग अलग हो सकते हैं, प्रोसेस अलग हो सकता है, लेकिन मेन जो फंक्शन है वो सबका सेम ही होता है। अब स्टेन करना है आपको Haematoxylin में पाँच से दस मिनट के लिए, और उसके बाद फिर से उसको जो है वाटर में आप रखना है, वॉश करिए। उसके बाद डिफ्रेंशिएट करना है वन परसेंट एसिड अल्कोहल जो हमने बनाया था उसमें डिफ्रेंशिएट करेंगे। डिफ्रेंशिएट करने का मतलब ये जो Haematoxylin स्टेन करता है ना, जो सारे टिश्यू के सारे पार्ट्स को ये स्टेन प्रोवाइड कर देता है। होता बेसिक है लेकिन ये सबको जो है स्टेन प्रोवाइड कर देता है, लेकिन हमें केवल चाहिए कि ये न्यूक्लियस को स्टेन करे, तो बाकी स्टेन हमको हटाना है तो वो हम वन परसेंट एसिड अल्कोहल इस्तेमाल करेंगे, इससे बाकी जगह का स्टेन हट जाएगा, केवल न्यूक्लियस का स्टेन रह जाएगा, इसलिए हम यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप याद रखें। आगे हम बढ़ते हैं, इसमें आपको स्लाइड को जो है ब्लू करना है। अंडर रनिंग टेप वाटर के अंदर जब आप रखोगे तो ब्लू इस कलर अलग ही आपको अच्छे से दिखाई देगा, क्योंकि वो एल्कलाइन मीडियम वाटर होता है, जो टेप वाटर आपका होगा एल्कलाइन मीडियम का रहता है, ठीक है। तो इसलिए जो है वो ब्लू इस कलर अच्छे से आपको प्रोवाइड कर देता है। आप माइक्रोस्कोपिकली आप चेक भी कर सकते हैं और डीप ब्लू कलर आपको अच्छे से चमकता हुआ दिखाई देगा और बाहर से भी आप उसको देख सकते हैं। उसके बाद आपको रनिंग टेप वाटर में जो है दस मिनट तक रखना है, वॉश करना है। उसके बाद स्टेन करना है आपको एक्वस वन परसेंट इओसिन, ये काउंटर स्टेन होता है लास्ट का। तो इओसिन में आपको एक से दो मिनट ही रखना है, ज़्यादा देर नहीं रखना है। और कोई कोई स्टेनिंग जो इओसिन का होता है बहुत स्ट्रॉन्गली इओसिन रहता है स्टेन, तुरंत जो है स्टेन करता है, तो तीस सेकेंड भी रखते हैं। वो डिपेंड करता है आपके स्टेनिंग का कंसंट्रेशन कितना है, आप कितने देर तक उसको इस्तेमाल किए हुए हो उस पर वो डिपेंड करता है। इसलिए जो है आप वो एक से दो मिनट ले सकते हैं उसमें, अगर ज़्यादा देर इस्तेमाल किए, नहीं तो नया बनाया है तो आप तीस सेकेंड या एक मिनट ले सकते हैं, तो जल्दी से वो स्टेन हो जाता है। नहीं तो ज़्यादा देर रखोगे तो इओसिन का, का ही कलर आपको जो है पूरे स्लाइड में दिखाई देगा, इसलिए ज़्यादा देर उसमें नहीं रखना है, इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। उसके बाद डिहाइड्रेट करना है। डिहाइड्रेट करने के बाद आपको जो है क्लियर करना है जाइलिन में, फिर आपको माउंट करना है डी पी एक्स की मदद से, ठीक है। तो डिहाइड्रेट और हाइड्रेट शायद आपको पता होगा। हाइड्रेट हाइड्रेशन जो करते हैं जो पहले किया जाता है, तो हाइड्रेशन में क्या होता है, आपको एब्सोल्यूट अल्कोहल में रखना है। उसके बाद आपको सेवेंटी परसेंट, फिफ्टी परसेंट फिर वाटर में रखते हैं, वो आपका हाइड्रेशन कहलाता है। लेकिन डिहाइड्रेशन जस्ट अपोजिट होता है, फिफ्टी परसेंट अल्कोहल में रखेंगे, फिर सेवेंटी परसेंट में, फिर लास्ट में जो है आप एब्सोल्यूट अल्कोहल में रखते हैं, वो डिहाइड्रेशन कहलाता है। डिहाइड्रेशन मतलब वाटर को रिमूव करना और हाइड्रेशन मतलब वाटर को इंटर कराना। तो ये सारी चीज़ें बेसिक चीज़ें आपको पता होंगी, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। उसके बाद माउंट करना है डीपीएक्स की मदद से। डीपीएक्स की मदद से माउंट कैसे करते हैं वो भी मैंने प्रैक्टिकल video बना चुका है, आप वो video भी ज़रूर देखें। सारे प्रैक्टिकल video आपके हिस्टोपैथोलॉजिकल प्लेलिस्ट में चैनल पे मिल जाएंगे। माउंटिंग प्रोसीजर सिंपल है, यही चीज़ यहाँ पर मेंशन करके लिखा हुआ रखा है। तो आपको स्लाइड को सुखाना है सबसे पहले, लास्ट निकालने के बाद जार से, और अच्छे से उसको सुखाना है, नॉर्मल टेम्परेचर पे सुखाना है, कहीं पर रखना नहीं है उसको। और सूखने के बाद जो है आपको क्या करना है, स्लाइड को एट ए टाइम आपको ओनली वन स्लाइड लेना है और बाहर करने के बाद उसको कवर स्लिप जो आपका सूटेबल हो, चाहे आपने दो टिश्यू लिया है तो उसके हिसाब से आपको बड़ा जो है आपको कवर स्लिप चाहिए होगा, एक टिश्यू लिया है तो सिंपल छोटा वाला आपको कवर स्लिप लगेगा। सेलेक्ट करना है। उसके बाद डी पी एक्स का ड्रॉप आपको जो है उसमें डालना है और उसके बाद आपको क्या करना है, स्लाइड को उसके ऊपर से आपको अच्छे से कवर करना है, कोई भी बबल्स ना आए। कैसे करते हैं वो आप प्रैक्टिकल video ज़रूर देखना, आपको समझ में आ जाएगा। बबल्स नहीं आना चाहिए, अगर धोखे से एक आध आ भी गया तो उसको हटा लेना है। हटाते भी कैसे हैं वो भी मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका है, ठीक है। तो एक्सेस माउंटिंग अगर बाहर लीक हो रहा है तो उसको आपको अच्छे से प्रॉपर तरीके से पेपर अगर आपके पास है टिश्यू पेपर तो उसकी मदद से आप उसको साफ़ कर सकते हैं ताकि क्लीन जो है स्लाइड रहे, गंदा ना लगे, तो इसलिए आपको उस बात का ध्यान रखना है। उसके बाद आप लेबल कर सकते हैं, जो पेपर होता है उसमें स्टिकर होते हैं, स्टिकर आते हैं, जो आपने एचपी नंबर डाले हैं वो नंबर आपको स्लाइड में डालना है पेपर की मदद से, ताकि वो नंबर आपको आसानी से दिख सके। मार्कर की मदद से आपको डाल लेना है। बाकी जो मार्कर जो डायमंड पेंसिल से आपने डाला था नंबर, वो नंबर आपको वहाँ दिखाई देगा, वो तो परमानेंट है, वो हटने का नहीं है, ठीक है। लेकिन अच्छे से नंबर दिखाई दे इसलिए स्टिकर लगा करके हम अलग से नंबर उसमें मार्कर से डाल देते हैं और उसको स्टोर करके रखना है। बहुत सालों तक भी आपको रखना पड़ सकता है स्लाइडों को, इसलिए हम ये माउंट कर रहे हैं ताकि वो प्रिजर्व्ड रहे, आपका स्टेनिंग जो है वो ख़राब ना हो और प्रिजर्व्ड रहे। कई साल बाद भी आप निकाल करके स्लाइड को एग्जामिन कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके बाद स्लाइड को जो है रेडी हो गया सबमिशन करने के लिए आप पैथोलॉजिस्ट को दे सकते हैं, उनको जो है आप ये माइक्रोस्कोपी करने के लिए आप दे सकते हैं। तो ये आपका माउंटिंग प्रोसीजर हो गया। और उसके बाद रिजल्ट की अगर हम बात करें तो रिजल्ट आपको दिखाई देगा, जो न्यूक्लियाई है ब्लू ब्लैक कलर का, साइटोप्लाज्म आपका वेरिंग करेगा, सेट सूट पिंक कलर का दिखाई देगा। उसके बाद मसल्स फाइबर जितने होंगे डीप पिंक कलर के, रेड कलर के, और रेड ब्लड सेल्स आपके होंगे ऑरेंज रेड कलर, फाइब्रिन जो होंगे वो आपके डीप पिंक कलर के दिखाई देंगे। तो ये सिंपल सा प्रोसीजर था। इसके बाद जो है हम देखेंगे री स्टेन कैसे करते हैं, अगर कोई मिस्टेक हो जाए तो आप स्टेन को दोबारा कैसे स्टेन कर सकते हैं, उसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। Thank you so much video देखने के लिए। पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के बीच में।